हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob और टारगेट यूपीटेट सीटेट ऐप में। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे डीएलएड फोर्थ सेमेस्टर का सामाजिक अध्ययन विषय और ये है आपका क्लास नंबर ट्वेंटी। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे अध्याय पाँच, जिसके अंतर्गत हम लोग पढ़ चुके हैं पर्यावरण प्रदूषण का अर्थ, परिभाषा और साथ ही पर्यावरण प्रदूषण के प्रकार, जिसके अंतर्गत हम लोग पढ़े हैं जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण और मृदा प्रदूषण और साथ ही नाभिकीय विकिरण प्रदूषण। इनके विषय में हम लोग डिटेल से पढ़ चुके हैं। तो दोस्तों आज इस चैप्टर के अंतर्गत हम लोग पढ़ेंगे संयुक्त राष्ट्र संघ और इस टॉपिक के बाद आपका अध्याय नंबर पाँच समाप्त हो जाएगा। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ है क्या। दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। संयुक्त राष्ट्र प्रभुता संपन्न राष्ट्रों का संगठन है। यह संगठन विश्व शांति के लिए प्रयास करने, सभी राष्ट्रों के बीच मैत्री को बढ़ावा देने और आर्थिक तथा सामाजिक प्रगति का समर्थन देने के लिए स्वेच्छा से संयुक्त राष्ट्र में शामिल होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये एक ऐसी संस्था है जहाँ पर पूरे विश्व की शांति के लिए प्रयास किया जाता है और साथ ही जो भी राष्ट्र हैं उनके बीच आपसी मैत्री भाव हो और साथ ही उनकी आर्थिक प्रगति हो, सामाजिक प्रगति हो, इसके लिए ये संस्था कार्य करती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखें ये संस्था बनी कब थी। इस संगठन का औपचारिक गठन हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को। उस समय इक्यावन देश इसके सदस्य बने थे। तो दोस्तों जिस समय संयुक्त राष्ट्र संघ का गठन हुआ था 24 अक्टूबर 1945 को न्यूयॉर्क में, तो उस समय इक्यावन देश इसके सदस्य बने थे। लेकिन अगर हम बात करें वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ में एक सौ तिरानवे देश शामिल हो चुके हैं। तो दोस्तों एक सौ तिरानवा देश जो है वो है दक्षिणी सूडान। क्लियर? तो चलिए यहाँ पर हम देखते हैं, ये तो आपके करंट का क्वेश्चन है, एक सौ तिरानवा देश कौन सा है, दक्षिणी सूडान है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए विश्व के लगभग सारे अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त देश शामिल हैं। यहाँ पे हम देखें संयुक्त राष्ट्र को कभी-कभी राष्ट्रों की संसद भी कहा जाता है, किंतु वास्तव में संयुक्त राष्ट्र का ना तो कोई सर्वोच्च राष्ट्र है और ना ही सरकारों की सरकार है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अगर हम देखें तो संयुक्त राष्ट्र संघ को कभी-कभी राष्ट्रों की संसद कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर प्रत्येक उस राष्ट्र का हित देखा जाता है जो इसके सदस्य हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें संयुक्त राष्ट्र संघ के उद्देश्य क्या हैं। यहाँ पे देखेंगे उद्देश्य से एकदम क्लियर हो जाएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ वास्तव में है क्या। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अनुसार इस संगठन का उद्देश्य निम्नलिखित प्रकार से है। तो यहाँ पर देखेंगे पहला उद्देश्य क्या है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय शांति व सुरक्षा की व्यवस्था करना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए संयुक्त राष्ट्र का मुख्य उद्देश्य क्या है, अंतर्राष्ट्रीय शांति, यानी कि जो भी उस राष्ट्र से संबंधित देश हैं उनके बीच आपसी शांति हो और उनकी सुरक्षा भी हो, इस तरह की उनकी व्यवस्था किस तरह से की जाए उनके शांति और सुरक्षा के लिए, इस इस पे कार्य करती है संयुक्त राष्ट्र संघ। और दोस्तों यहाँ पर देखिए दूसरा, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक तथा मानवीय समस्याओं का निराकरण करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग प्राप्त करना है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हर उस समस्या का निराकरण करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग प्रदान किया जाता है। किसके माध्यम से? संयुक्त राष्ट्र संघ के माध्यम से। समस्त मानव जाति के अधिकारों का सम्मान करना भी उद्देश्य है संयुक्त राष्ट्र संघ का। और यहाँ पर हम देखें नंबर फोर पर है अंतर्राष्ट्रीय मतभेदों को शांतिपूर्ण उपायों से समाप्त करना। तो दोस्तों जो भी अंतर्राष्ट्रीय मतभेद हो रहे हैं उसको किस तरह से शांतिपूर्वक उसका निपटारा किया जाए और उसको समाप्त किया जाए कह सकते हैं, ये उद्देश्य होता है संयुक्त राष्ट्र संघ का, यानी कि शांति और सुरक्षा बनाए रखना सबसे बड़ा उद्देश्य है अंतर्राष्ट्रीय जो भी मतभेद उत्पन्न हो रहे हैं उसके लिए शांतिपूर्ण व्यवस्था करना, ये उद्देश्य होता है संयुक्त राष्ट्र संघ का। और दोस्तों यहाँ पर देखिए नंबर फाइव पर है समस्त राष्ट्रों के बीच मैत्रीपूर्ण संबंधों को विकसित करना, चाहे वो आर्थिक हो या फिर सामाजिक हो या फिर सांस्कृतिक हो, सारे मानवीय समस्याओं का निराकरण करती है ये अंतर्राष्ट्रीय संस्था। क्लियर। अब यहाँ पर हम देखें नंबर थ्री है संयुक्त राष्ट्र संघ का उद्देश्य ये है कि मैत्रीपूर्ण संबंध विकसित हों, जो भी संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य हैं, और साथ ही पूरे विश्व में एक मानवता का संदेश जाए। क्लियर। यहाँ पर देखिए संयुक्त राष्ट्र के मुख्य अंग निम्नलिखित हैं। पहला है महासभा, जिसको कहा जाता है जनरल असेंबली। तो दोस्तों महासभा संयुक्त राष्ट्र में विचार विमर्श के लिए मुख्य अंग है, यानी कि जो महासभा का कार्य होता है वो क्या होता है, विचार विमर्श करना, और संगठन के सभी सदस्य इसमें शामिल होते हैं। जो भी संगठन के सदस्य हैं वो सारे देश इसमें शामिल होते हैं। महासभा संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अंतर्गत उठने वाले किसी भी विषय पर चर्चा कर सकती है। तो दोस्तों ये जो महासभा होती है वो संयुक्त राष्ट्र के जो भी घोषणा पत्र है उसके अंतर्गत आने वाले जो विषय हैं उस पर कभी भी उस पर उस विषय पर वो जो महासभा है वो चर्चा कर सकती है। और दोस्तों यहाँ पर हम देखें यहाँ देखिए, और संयुक्त राष्ट्र सदस्यों के लिए सिफारिश कर सकती है। महासभा की बैठक हर वर्ष सितंबर से दिसंबर तक होती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हमने सबसे पहले क्या देखा, महासभा के विषय में देखा। और महासभा की बैठक कब कब होती है? सितंबर से लेकर के दिसंबर तक। तो दोस्तों इसको क्या कहा जाता है? जनरल असेंबली कहा जाता है। और दोस्तों जो भी संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र थे उसके अंतर्गत जो भी बातें लिखी गई थी उसमें जो भी विषय थे उस विषय के अंतर्गत ही चर्चा होती है महासभा में। क्लियर? अब दोस्तों हम दूसरा देखेंगे यहाँ पे महासभा में आपको बस इतना ध्यान रखना है कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ के घोषणा पत्र थे, यानी कि जब उसका गठन हुआ था उस समय के जो घोषणा पत्र थे उसके अंतर्गत जो भी विषय थे उसी विषय से संबंधित महासभा चर्चा करती है। क्लियर? और दोस्तों यहाँ पर दूसरा नंबर आपको क्या देखना है, सुरक्षा परिषद, जिसको कहते हैं सिक्योरिटी काउंसिल। तो दोस्तों घोषणा पत्र के अंतर्गत सुरक्षा परिषद का मुख्य दायित्व तो शांति और सुरक्षा बनाए रखना है। जब कहीं भी शांति के लिए खतरा होता है तो इसकी बैठक कभी भी बुलाई जा सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो सुरक्षा परिषद है जिसको सिक्योरिटी काउंसिल कहते हैं, तो घोषणा पत्र में ये लिखा गया था, इसके अंतर्गत ये सारी चीजें आती हैं कि अगर कहीं भी सुरक्षा संबंधी कोई भी खतरा लग रहा है पूरे विश्व पर तो वहाँ पर उससे संबंधित शांति व्यवस्था के लिए कभी भी बैठक बुलाई जा सकती है। क्लियर? आपको बस इतना ही समझना है कि सिक्योरिटी काउंसिल विश्व शांति के लिए एक संस्था के रूप में कार्य करेगी, जो किसके अंतर्गत है? संयुक्त राष्ट्र संघ के अंतर्गत है। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए तीसरा नंबर है आर्थिक और सामाजिक परिषद, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल। आर्थिक और सामाजिक परिषद संयुक्त राष्ट्र और संयुक्त राष्ट्र परिवार के संगठनों के आर्थिक और सामाजिक परिषद कार्य में समन्वय रखने वाली केंद्रीय संस्था है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जैसा कि नाम से ही आपको पता चल रहा है कि आर्थिक और सामाजिक परिषद यानी कि इकोनॉमिक और सोशल काउंसिल के अंतर्गत संयुक्त राष्ट्र परिवार के संगठनों के आर्थिक और सामाजिक परिषद के कार्य में समन्वय किस तरह से स्थापित किया जाए, ये कार्य होता है आर्थिक और सामाजिक परिषद का। यानी कि जो भी उस संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य हैं उनसे संबंधित जो भी आर्थिक और सामाजिक कार्य होंगे उसके विषय में किस तरह से समन्वय स्थापित करना है, इसके विषय में ये अंग कार्य करता है। क्लियर? चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पे देखिए न्यास परिषद की व्यवस्था संयुक्त राष्ट्र घोषणा पत्र के अंतर्गत न्यास क्षेत्र पूर्व उपनिवेशों या निर्भर क्षेत्रों के प्रशासन की देखरेख के, के लिए की गई है, जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय ट्रस्टीशिप प्रणाली के अंतर्गत रखा गया था। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ये आपके सिलेबस में है तो ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। लेकिन दोस्तों अब ट्रस्टीशिप काउंसिल का जो अस्तित्व है वो नहीं है, तो ये अब समाप्त कर दिया गया है। देखिए इसमें क्या था कि जो भी उपनिवेश जो भी क्षेत्र पूर्व उपनिवेश थे, यानी कि जो भी देश हैं जिनका जो उपनिवेश देश है, अगर वो सही ढंग से प्रशासन की देखरेख नहीं कर रहे हैं तो उन पर ये जो अंग था वो कार्य करता था। लेकिन अब ये अंग अस्तित्व में नहीं है, फिर भी इसके बारे में आपको इतना जानना जरूरी है। क्लियर? अगर आपके एग्जाम में आता है तो ये चीज़ें आपको जाननी जरूरी है और इसके बारे में भी आपको लिखना है। लेकिन अगर ये करंट में आता है तो इसका नाम नहीं है। क्लियर? यहाँ पर देखिए नंबर फाइव पर है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आईसीजे संयुक्त राष्ट्र का मुख्य न्यायिक अंग है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जिसको हम कहते हैं ICJ, international court of justice. Clear? तो यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र का मुख्य न्यायिक अंग है ये। इस विश्व न्यायालय में पंद्रह न्यायाधीश होते हैं जो पंद्रह अलग-अलग देशों से आते हैं, जिनका चुनाव महासभा और सुरक्षा परिषद करती हैं। यानी कि महासभा जिसके बारे में हम लोग सबसे पहले पढ़े हैं, महासभा यानी कि जनरल असेंबली, और दूसरा कौन है? सुरक्षा परिषद यानी कि सिक्योरिटी काउंसिल। सिक्योरिटी काउंसिल और जनरल असेंबली के सदस्य मिलकर ही इसके जो पंद्रह न्यायाधीश हैं उनका चुनाव करते हैं। क्लियर? और वो पंद्रह न्यायाधीश अलग-अलग देशों से आते हैं और ये क्या करते हैं, ये जो न्यायाधीश होते हैं वो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में जस्टिस करते हैं, न्याय करते हैं। क्लियर? तो दोस्तों चलिए देखते हैं नंबर सिक्स, सचिवालय, सेक्रेटेरिएट। तो दोस्तों सचिवालय में न्यूयॉर्क स्थित संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में कार्यरत अंतर्राष्ट्रीय कर्मचारी जिनेवा और नैरोबी एवं अन्य स्थानों पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालयों के कर्मचारी शामिल हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो सचिवालय है वो कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क में स्थित है, जहाँ पर इसके मुख्यालय में अंतर्राष्ट्रीय कर्मचारी जो नैरोबी, जिनेवा और वियना ये अन्य स्थानों पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालयों के कर्मचारी शामिल हैं। सचिवालय के प्रमुख महासचिव होते हैं, उनकी नियुक्ति सुरक्षा परिषद की सिफारिश पर महासभा पाँच वर्ष के लिए करती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें जो महासचिव की नियुक्ति होती है वो सुरक्षा परिषद यानी कि सिक्योरिटी काउंसिल के सिफारिश पर महासभा यानी कि जो जनरल असेंबली के सदस्य होते हैं ये पाँच वर्ष के लिए करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए हम लोग छह अंगों के विषय में पढ़ चुके हैं। संयुक्त राष्ट्र के मुख्य छह अंग ये आपके जो भी कोर्स में है उसके अंतर्गत हम लोग छह अंग पढ़ेंगे। लेकिन अगर हम वर्तमान की बात करें तो दोस्तों जो ट्रस्टीशिप काउंसिल हम लोगों ने पढ़ा जिसको न्यास परिषद कहते हैं, इसका अस्तित्व वर्तमान में नहीं है, लेकिन आपके सिलेबस में ये छह दिए गए हैं तो इन छह के बारे में आपको पढ़ना है। क्लियर? तो दोस्तों ये आपका संयुक्त राष्ट्र संघ और उसके अंग के विषय में आज हम लोग डिटेल से पढ़ चुके हैं। आज ये आपका अध्याय नंबर पाँच समाप्त हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और इसी तरह से दोस्तों अपनी मेहनत जारी रखिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, अपने फ्रेंड सर्कल के साथ और जो भी आपके कॉलेज ग्रुप हैं उनमें शेयर ज़रूर किया करिए दोस्तों, क्योंकि मेरी मेहनत तभी सार्थक है जब आप ऐसा करेंगे। देखिए दोस्तों, कल मेरी टोटल फाइव घंटे की मेहनत मेरी समझ लीजिए स्पॉइल हो गई, क्योंकि मैंने जो वीडियो बनाई वो किसी कारणवश डिलीट हो गई थी। तो दोस्तों आपके लिए मेहनत करना, फिर अगर इस तरह से कुछ होता है तो फिर बहुत ज़्यादा दुख इस बात का होता है कि मेरा इतना टाइम स्पॉइल हो गया। तो अपने समय की बचत करना हमें सीखना है और साथ ही हमारा जो लक्ष्य है उसको अभी से फॉलो करना है कि क्या चीज़ें हमें कितना पढ़नी है जिससे हम अपने लक्ष्य तक पहुंच सकें। क्लियर? तो आशा करती हूँ कि आप अपने लक्ष्य को देखते हुए पढ़ाई अपनी जारी रख रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह से आप मेहनत करते रहिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।